प्रेम से बोलिए bagheshvar dham sarkar की जय, sanaysi baba की जय, sanatan dharm की जय, बालाजी हनुमान जी maharaj की जय। मेरे प्यारे सभी भक्तगणों, आज का जो प्रसंग है बहुत ही सुंदर प्रसंग है कि आखिर एक ऋषि ने ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि जिनको अपनी ही बेटी से विवाह करना पड़ गया। आखिर वे कौन ऋषि थे? तो एक बार की बात है कि एक ऋषि जो स्वर्ग से पृथ्वी लोक पर आ रहे थे, उनका नाम है ऋषि अगस्त्य, जो बहुत ही तपस्वी ऋषि थे। जब वे स्वर्ग से पृथ्वी पर उतरे तो पृथ्वी पर उतरते ही वे दो दृश्य बहुत ही अचंभित हो जाते हैं उन दृश्यों को देख करके कि दो लोग पेड़ से उल्टा लटके हुए हैं। और तो ऋषि अगस्त्य ने उन लोगों से पूछा, अरे भाई आप लोग कौन हैं और आखिर उल्टा क्यों लटके हुए हैं, वो भी इस पेड़ से? तो उन दोनों लोगों ने कहा कि मैं आपका पूर्वज हूं और यदि आपका कोई संतान की प्राप्ति होगी तो हम लोगों को उद्धार मिल जाएगा, हम लोगों की मोक्ष की प्राप्ति मिल जाएगी। तो वे कहते हैं कि ठीक है, मैं संतान की प्राप्ति करूंगा और आप लोगों को मोक्ष की प्राप्ति जरूर दिलाऊंगा। और इस इच्छा को, उनकी मनोकामना पूरा करने के लिए वे जब अपने आश्रम में पहुंचते हैं तो लगते हैं अपने ही अनुसार अपने योग्य के बराबर लड़की का चयन करने। अगल बगल हर जगह ढूंढते हैं, लेकिन उनको कोई ऐसी कन्या नहीं मिलती है कि जिससे वह शादी कर सके। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं अपने तपोबल से एक ऐसी कन्या का रूप बनाऊं और उसी से मैं शादी करूंगा। जब उनको उनके इच्छा अनुसार कन्या नहीं मिली तो उन्होंने अपने तपोबल से कन्या बनाने की सोची। तो वे क्या किए, जो अच्छी अच्छी चीज़ें थी अलग अलग प्रकार से, पेड़ से, पौधे से, हंस से, जानवर से ले करके एक सुंदर सा अपनी कल्पना के अनुसार शरीर धारण करने की कल्पना की और बनावट करना शुरू की। लेकिन अब जो है, लेकिन जैसे ही इन्होंने विचार में ये विचार आए थे तब तक उन्होंने देखा कि एक राजन है, एक राजा जो भगवान के मंदिर के सामने संतान प्राप्ति के लिए अपने पत्नी के साथ तपस्या कर रहा है कि हे भगवान मुझे संतान दे दो, मुझे संतान दे दो।
यह दृश्य उस ऋषि अगस्त्य ने देख लिया और कहा, इन लोगों को संतान चाहिए, इससे अच्छा क्यों ना अपना जो मैं कल्पना किया हूं शरीर का, वह एक शिशु के रूप में इनके गर्भ में डाल दे, और जो बच्ची पैदा होगी या बच्चा पैदा होगा उसकी सेवा भी बड़े ही अच्छे से खातिरदारी भी होगी, क्योंकि राजघराने में रहेगा। उस विदर्भ राजा और रानी वहां पर जो है भगवान के मंदिर के सामने अपनी मंगतें मांग रहे थे। तो ऋषि अगस्त्य ने जो अपनी कल्पना रूपी जो शरीर की बनावट की थी वो शिशु के रूप में उनके गर्भ में डाल दिया रानी विदर्भ की। अब वह शिशु नौ महीने बाद जन्म लेता है तो वह एक बहुत ही सुंदर पुत्री, वह पुत्री धीरे धीरे बड़ी हुई उस राजघराना में रह करके सब कुछ उसे लालन पालन पोषण सब कुछ मिलता रहा। ऋषि अगस्त्य उस समय का बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि कब वह पुत्री बड़ी हो जाएगी ताकि मैं उससे मैं शादी करूंगा। और जब वह लड़की, जब वह कन्या विवाह के योग्य हो जाती है तो अचानक एक दिन विदर्भ राजा के राज्य में दरबार में ऋषि अगस्त्य पधारते हैं। जैसे ही ऋषि अगस्त्य वहां पर जाते हैं तो विदर्भ राजा के जो थे वह कन्फ्यूज हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि आखिर अचानक क्यों आ गए। लेकिन वहां पर उनकी बहुत ही खातिरदारी होती, बहुत ही सम्मान होता है। राजा ने कहा, बड़े ही भाग्य मेरे कि आपने ही मेरे दरबार में पधारे। ऋषि अगस्त्य ने कहा, धन्यवाद, लेकिन मैं एक प्रस्ताव लेकर के आया हूं। राजा ने कहा, ऋषिवर कहिए, मैं आपका प्रस्ताव स्वीकार करूंगा। ऋषि अगस्त्य ने कहा कि मैं आपकी बेटी बेटी से विवाह करूंगा। तो राजा बड़े ही अचंभित हुए कि एक सन्यासी से मैं अपनी बेटी से विवाह करूंगा तो मेरी बेटी जो है कैसे उस सन्यासी धर्म का पालन करेगी, राजघराना में रहने वाले वन में रहेगी, कैसे संभव होगा। लेकिन अंदर ही अंदर वे डर जाते हैं, राजा अगर मैं अपनी कन्या का हाथ देने से मना कर देती हूँ, कर देता हूँ तो हो सके ऋषि अगस्त्य कुछ साप दे देंगे और मेरा पूरा राज्य जो स्थापित हो जाएगा। इसके डर से उस राजा ने अपने बेटी का हाथ उन ऋषि के हाथ में दे दिया और बड़े ही धूमधाम से उन ऋषि के साथ अपनी बेटी का विवाह किया। जब बेटी को विवाह करने के बाद ऋषि अगस्त्य उस लड़की को ले गए अपने उस कुटिया पर। जब अपने उस कुटिया पर लेके जाते हैं तो वहां पर कुटिया में प्रवेश करने से पहले कहते हैं, देखो अब तक तुम राजघराना में थी, हर प्रकार के तुम राजसी वस्त्र पहनी हुई थी, लेकिन अब एक ऋषि के साथ रहना है, अब एक सन्यासी के साथ रहना है और तुमको भी सन्यासी धर्म अपनाना पड़ेगा। वह जो है बेटी, वह कन्या बिल्कुल ही उनको बातों से सहमति हुई और सब जो गहने आभूषण राजसी वस्त्र जितने भी पहने थे सब वो त्याग दी और एक सन्यासी धर्म जैसा एक कपड़ा जो है पहन लेती हैं। और दोनों ही ऋषि अगस्त्य और वो जो लड़की, वो जो कन्या थी, पति पत्नी के रूप में बड़ी खुशी से रहने लगे। धीरे धीरे समय बीतता गया और वह भी लड़की तपस्या में, पूजा में, वह भी धीरे धीरे उनका भी, उसका भी मन जो है लगने लगा। ऋषि अगस्त्य जब तपस्या में किसी भी चीज़ की कमी होती थी तो वह जो लड़की, उनकी पत्नी साथ में सब चीज़ पूरा करते थे। लेकिन एक बार की बात है कि एक सरोवर में ऋषि अगस्त्य की पत्नी, उसका नाम था लोकामृदा। ऋषि अगस्त्य की पत्नी लोकामृदा वह जो है तालाब में स्नान कर रही थी। तब तक उसी समय ऋषि अगस्त्य की नजर पड़ी। उसके सुंदर कोमल शरीर का रंग रूप देख करके वह मोहित हो गए। वह जब स्नान कर रही थी तो ऐसा उनको लगा कि वह तो रति है, इतनी सुंदर। उन्होंने देखा और मोहित हो गया। ऋषि अगस्त्य उसके पास गए और कहे, लोकामृदा, मुझे तुम्हारे साथ समागम करने की इच्छा जागृत हो रही है, कि मैं तुम्हारे साथ संबंध बनाने की इच्छा जागृत हो रही है। तो उस लोकामृदा ने कहा कि स्वामी, आपने मेरे को शादी करने के बाद यहाँ पर लाया है, लेकिन अभी तक आपने मेरे साथ समागम, समागम नहीं किया है। लेकिन मैं आपके साथ समागम तभी कर सकती हूँ कि जब मेरे पिता जैसे एक राजसी सिंहासन होगा, एक राजसी बिस्तर होगा, राजसी घर होगा, तब जाके मैं उस जगह पर मैं समागम करूंगा। वह ऋषि अगस्त्य ने कहा कि मैं एक सन्यासी और मैं ऐसा व्यवस्था कैसे कर सकता हूँ, तुम झूठ में जिद कर रही हो। लोकामृदा उनकी पत्नी कहती है कि आप इतने तपस्वी ऋषि हैं, आप चाहें तो अपने तपोबल से सब कुछ कर सकते हैं, दुनिया की हर चीजों को हासिल कर सकते हैं।
ऋषि अगस्त्य ने कहा, प्रिय, यदि मैं ऐसा करता हूं तो मेरे तपोबल का छीड़ होगा, मैं उसका उपयोग अच्छे तरीके से नहीं करूंगा, उसका उपयोग अनादर तरीके से होगा और निरर्थक चला जाएगा। वह जो है उनकी पत्नी जिद्दी रहती है, वह कहती कि जब तक आप मनोरथ पूरा नहीं करेंगे तब तक समागम नहीं कर सकते। अपनी पत्नी की इच्छा को पूरा करने के लिए, मनोरथ को पूरा करने के लिए वह एक उस समय का सबसे धनी दानव राज के पास जाते हैं और वहाँ से ढेर सारे जो है दान पुण्य करके ले आते हैं। दानव राज ने भी उस ऋषि का बहुत अधिक स्वागत किया और जो कुछ भी उनको चाहिए था अपने महल में से, अपने दरबार में से ढेर सारे सोने चांदी हर प्रकार की सुख सुविधा दे करके उनको विदा किया। और वे ऋषि अगस्त्य आकर के पूरा व्यवस्था एक राजसी जैसा व्यवस्था करके अपनी पत्नी लोपामुद्रा के साथ समागम करते हैं। सगागम, समागम करने के बाद उन्हें एक बहुत ही सुंदर पुत्री का जन्म होता है। जैसे ही सुंदर पुत्री का जन्म होता है तो संतान प्राप्ति होने के बाद जो उनके पूर्वज थे उनके पूर्वजों की मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। वह बेटी भी जाकर के पिंडदान करती है और उनके पूर्वजों की मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। और इस तरीके से ऋषि अगस्त्य को अपनी ही बेटी से शादी करना पड़ा था।